एक बात है जो काफ़ी लंबे टाइम से मेरे दिमाग में थी, मुझे समझ में नहीं आती दोस्तों। आज जाके उस बात का जवाब मिला है कि एक पोएम है lines written a few miles above Tintern Abbey. आप सबके सिलेबस में होगी ये पोएम। William Wordsworth ने इस पोएम को लिखा था। जितनी टफ लैंग्वेज में ये पोएम लिखी हुई है ना दोस्तों, बिना गाइडेंस के आप इसको समझ नहीं सकते। काफ़ी बच्चों को, काफ़ी दोस्तों को ये गलतफहमी है कि ये जो पोएम है सिंपल लैंग्वेज में लिखी हुई है, क्योंकि वर्ड्सवर्थ सिंपल लैंग्वेज में लिखा करते थे। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, वर्ड्सवर्थ सिंपल लैंग्वेज में नहीं लिखते थे, वर्ड्सवर्थ सिंपल लाइफ पर लिखना पसंद करते थे। लैंग्वेज उनकी टफ होती थी जो आपको बिना गाइडेंस के समझ में नहीं आएगी। तो ऐसे बच्चे जो बहुत कम एज में होते हैं, जब वो स्कूल पास करके आते हैं, लिटरेचर उन्होंने नया नया लिया होता है, उनको कैसे ऐसी पोएम समझ में आएगी? क्यों ऐसी पोएम उनके सिलेबस में डाली जाती है? अगर आपको इस बात का जवाब जानना है तो आज मैं इस वीडियो में इस पोएम की थीम्स के साथ में इस बात का जवाब दूंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में। दोस्तों ये जो पोएम है Tintern Abbey, फर्स्ट टाइम जब मैंने इसको पढ़ा था तो मैंने फील किया था कि क्यों मैं एक इंसान के पर्सनल एक्सपीरियंसेस को पढ़ रहा हूँ जो शायद कभी आगे मेरे काम भी नहीं आने वाले। लेकिन बाद में जब मैं मैच्योर हुआ थोड़ा सा, मतलब कुछ साल मेरे भी गुजरे, जैसे वर्ड्सवर्थ के पाँच साल गुजर गए, तो मुझे फील होने लगा कि वाकई इस पोएम में कुछ गहरी बातें हैं जो आपको समझनी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप दो थीम्स ध्यान में रखोगे जब इस पोएम को पढ़ोगे तो। थीम्स पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है पोएम की, क्योंकि इन्हीं थीम्स से आपको पता चलता है कि पोएट आखिर कहना क्या चाहता है। एग्ज़ाम पेपर में भी आपसे थीम्स पूछी जाती है ये जानने के लिए कि क्या आपको वर्ड्सवर्थ की कही बात समझ में आई, क्या आपको कीट्स की कही बात समझ में आई या नहीं। तो इस पोएम की सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट थीम है restorative power of nature. Nature की जो हील करने की पावर होती है ना, रेस्टोरेटिव, मतलब इंसान कितना भी थका हुआ हो लेकिन जब वो प्रकृति से जुड़ता है, प्रकृति के पास जाता है, तो फिर से एनर्जी आ जाती है उसमें। तो हमें ये समझना पड़ेगा कि वर्ड्सवर्थ को ऐसा क्या थकाऊ महसूस हो रहा था जो उन्होंने ऐसी पोएम लिखी, जो ऐसी पोएम उन्होंने प्रोड्यूस की। देखो उस टाइम पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नाम की एक बहुत ही खतरनाक चीज़ दुनिया में आई थी, जिस वक्त पूरा इंग्लैंड फैक्ट्रियों में काम कर रहा था। इंग्लैंड का एक गरीब तबका, छोटे-छोटे रूरल एरिया भी मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन का हब बन रहे थे, सेंटर बन रहे थे, फैक्ट्रियां लग रही थी। ऐसे में हमारा पोएट एक ऐसे इलाके में जाता है जो इस पोएम का नाम है Tintern Abbey. एक Tintern Abbey नाम की जगह पर जाता है जो अभी तक इस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से अछूता था वो इलाका। भले ही लोगों को ऐसी सोसाइटी में रोजगार मिल रहा हो जहाँ पर इंडस्ट्रीज़ लग गई हो, पैसा भी मिल रहा हो, मतलब काफ़ी सारी ज़रूरतें पूरी हो रही हो, लेकिन इंसान ऐसी जगह पर अकेला पड़ जाता है, मशीन बन जाता है और फिर से जब उसे बहुत थकाऊ सा महसूस होता है तो दोबारा वो नेचर की तरफ जाता है। उसे नेचर चाहिए होता है, क्योंकि नेचर में एक ऐसी पावर है, ऐसी ताकत है जो आपकी एनर्जी को एक बार फिर से रीस्टोर कर सकती है। सिर्फ आप नेचर में जाकर ही उस एनर्जी को फील नहीं करोगे, बल्कि आपकी जो पास्ट की मेमोरीज होती है उनसे भी आप इस चीज़ को फील कर सकते हो। पास्ट की मेमोरीज, पास्ट की यादें जो आपने नेचर में गुजारी, उन सबसे आपको इस थकाऊ ज़िंदगी में जो आप सिटी में गुजारते हो एक रिलीफ मिलता है। कई दफ़ा आपने अपने बड़ों को बोलते हुए सुना होगा दोस्तों, जो आपके बड़े गांव में रहते हों, उनके मुंह से ज़रूर ऐसा सुना होगा कि हम तो अपने गांव में ऐसा करते थे, हम तो अपने गांव में वैसा करते थे। आप देखना उन्हें वो यादें सुकून देती है, वो स्माइल करते हैं ऐसा बोलते हुए, क्योंकि उन्होंने वो चीज़ें प्रकृति के बीच में गुजारी थी। वो यादें उन्हें फिर से एनर्जी देती है डेली दोबारा इस सिटी में काम पर जाने के लिए। देखो, जो लोग गांव में रह चुके हैं वो सिटी में आ गए हैं किसी वजह से, काम कर रहे हैं, अपने परिवार को चला रहे हैं, उनको ये शहर की थकाऊ ज़िंदगी पसंद नहीं आती। अगर उनसे आप पूछोगे कि आप गांव जाना चाहते हो तो वो कहेंगे आज अगर मौका मिले तो आज चला जाऊं, लेकिन जिम्मेदारियों ने मुझे बांध रखा है। बार बार हमारे वर्ड्सवर्थ को भी जब भी थकाऊ फील होता था वो चले जाते थे नेचर के बीच में यादें समेटने के लिए। ये यादें, ये ब्यूटी मुझे काम में आएगी जब मैं सिटी की लाइफ जी रहा हूँगा, एक बंद कमरे में होऊंगा। ऐसे ही वर्ड्सवर्थ की तरह बहुत सारे लोग हैं जो चले जाते हैं गांव और वापस लौटते हैं एक नए जोश के साथ में। वो जोश उनमें कहाँ से आता है? जहाँ से वर्ड्सवर्थ को मिला है, नेचर से। नेचर के पास एक रेस्टोरेटिव पावर होती है। अब आप ज़रूर ये सोचोगे कि पोएट तो अपनी बात कर रहा है, अपने एक्सपीरियंसेस बता रहा है। तो नहीं दोस्तों, वो अपनी ही नहीं अपनी बहन की भी बात कर रहे हैं, डोरोथी, जो इनके साथ में घूमती थी हर जगह पर। इन जनरल वो सारे ह्यूमन बींग्स की बात कर रहे हैं कि सबका एक ही एक्सपीरियंस रहता है। मेरा और मेरी बहन का जो एक्सपीरियंस है वो सबका एक्सपीरियंस रहता है। जब आप नेचर में जाते हो तो खुद को एनर्जेटिक फील करते हो। तो ये तो पहली थीम थी इस पोएम की। अब दूसरी थीम इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान देना है। दूसरी थीम क्या है? टाइम और चेंज। आप देखना पोएट बार बार अपने पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर की बात कर रहा है। समय गुजरता जा रहा है, मेरे पाँच साल गुजर गए, पाँच लंबी सर्दियाँ, पाँच गर्मियाँ, मैंने इस जगह को बहुत मिस किया अपने उन दिनों में जब मैं एक कमरे में हुआ करता था, वहाँ पर काम करता था, सिटी की बिज़ी लाइफ मुझे थकाऊ लगती थी। ये बातें करते हैं वो पूरी पोएम के अंदर। टाइम एक ऐसी चीज़ है दोस्तों जिसके गुजरने के साथ इंसान भले ही ज़्यादा परिपक्व हो जाता है, ज़्यादा मैच्योर होता जाता है, खुद के बारे में, नेचर के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीखता जाता है, लेकिन सबके साथ साथ एक लॉस भी होता है। वो लॉस क्या होता है मैं आपको आगे बताता हूँ। पहले हम ये जानते हैं कि पाँच सालों में वर्ड्सवर्थ ने, खुद पोएट ने इतना चेंज एक्सपीरियंस किया खुद के अंदर कि उस चेंज को वो कुछ मायनों में ऐसा मानते हैं कि पहले मैं बहुत पॉजिटिव हुआ करता था। वो खुद का कंपैरिजन एक हिरण के बच्चे के साथ में करते हैं कि एक हिरण का बच्चा जो होता है उसे किसी चीज़ की परवाह नहीं होती। मैं भी अपनी जवानी के दिनों में, मतलब पाँच साल पहले, ऐसा ही हुआ करता था। मतलब हर छोटी छोटी चीज़ में मुझे मज़ा आता था। आप ये चीज़ नोट करना कि जब इंसान बच्चा होता है, जवान होता है, तो उसे ज़माने की इतनी ज़्यादा फ़िक्र नहीं होती। तो वो यहाँ पर कहते हैं वर्ड्सवर्थ की उसी वही एक टाइम होता है जब इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा मेमोरीज़ बनानी चाहिए, क्योंकि उस वक्त वो आज़ाद होता है, उस पर जिम्मेदारियाँ नहीं होती, उस पर बोझ नहीं होता जिम्मेदारियों का। वो मेमोरीज़ आगे भविष्य में उसके लिए सुकून का काम करेगी। एक कमरे में बंद इंसान की मेमोरीज़ तो बनती नहीं है, इसलिए अभी अगर 18, 20, 22 साल की उम्र है तो यही मेमोरीज़ बनाने का टाइम है, क्योंकि बाद में चेंज हो जाओगे। जवानी में इंसान उतना सेल्फ अवेयर नहीं होता, वो नेचर के बारे में इतना ज़्यादा नहीं जानता, तो वो उन चीज़ों को अच्छे से एंजॉय कर सकता है। बड़े होने के साथ साथ हम छोटी छोटी चीज़ों का मज़ा लेना भूल जाते हैं। बड़े होने के साथ साथ हमें नेचर के बारे में नॉलेज बढ़ जाती है, मतलब एक तरीके से नेचर के बारे में नॉलेज तो बढ़ जाती है, ज्योग्राफी भी पता चल जाती है कि ज्योग्राफी ऐसी है तभी ये माहौल ऐसा है, यहाँ पर बर्फ़ है तो यहाँ पर ज्योग्राफी कैसी है, कैसी होगी, पहाड़ हैं तभी बर्फ़ है, नॉर्थ का इलाका है तभी बर्फ़ है, ये सब चीज़ें तो पता चल जाती है और एक नया नज़रिया भी मिल जाता है इंसान को नेचर नेचर को देखने का। लेकिन एक सैडनेस उसके अंदर आ जाती है, वो सैडनेस हमेशा हमारे साथ में रहती है जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ कि यहाँ पर पोएट सिर्फ अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस नहीं बता रहा है, बल्कि अपनी बहन के भी एक्सपीरियंस बता रहा है कि सेम ऐसा ही मेरी बहन को भी फील होता है। साथ में जाते थे ना दोनों भाई बहन जहाँ भी जाते थे, तो सेम वैसा ही फील हो रहा है, तो आपको भी वैसा ही फील होगा जैसे जैसे आप बड़े होते जाओगे। क्या उस जगह में कोई चेंज आ गया जहाँ हम गए? कोई चेंज नहीं आया, जगह तो वैसी की वैसी है, लेकिन दोनों भाई बहन में चेंज आ गया। अब वो नेचर को उस नज़रिए से नहीं देखते जैसे पाँच साल पहले देखा करते थे। उम्मीद करता हूँ इन दोनों थीम्स को मैंने ढंग से समझाया है दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इसकी दो इंपॉर्टेंट थीम समझ में आई होगी दोस्तों। ये आपको पेपर लिखने में हेल्प करेगी और अगर आपका इसी फील्ड में इंटरव्यू लगता है तो उसको समझने में भी ये जो चीज़ मैंने आपको बताई ये भी हेल्प करेगी।